हरी द्वार का बस स्टेंड और यह रहा रेलवे दोनों पास में हैं हरी द्वार में रेलवे स्टेशन और बस स्टेंड फाइनली मैं हरी द्वार रेलवे स्टेशन पर आ चुका हूँ अब यहां से जैपूर की आत्रा आरंभ होगी बने रही है हमारे साथ ले चलता हूँ मैं आपको जैपूर के वादियों में तो रेलबे का नजारा भी देखते रही है रेले आत्रा कैसी होती है और यह है हरी द्वार रेलबे स्टेसम और उस सामने बस स्टेंड के बाद जब मेरी द्रेन आएगी जैपूर जाने के लिए तो दिखाऊंगा आप लोगों को आप लोग देख रहे हैं अब हम लोग प्लेटफार्म नंबर दो पर पहुंचने वाले हैं आचुका है प्लेटफार्म नंबर दो अब हमारी ट्रेन कुछ ही देव में आने वाली है मैं आप लोगों को दिखाऊंगा यह भी आत्रा कि काफी बड़ी खासियत है कि कभी भी समय से नहीं पहुंचती है यह भी लेट और एप में भी अप्टूडेट भी लेट तो इस लेट के चक्कर में पने वहिया हमारे ञेता जमा हुरा हरा हुआ हरी दूँआ जब संते हैं अप्रिकतर हुए हम लोगों को जाना है दो लोगा टिकेट है तो जबी हमारे से लेट को टेट बड़ी खासा उना दूख अभी शहर करता है और यह हमार चुके हैं अपने बोगी में देखते हैं देखिए हमारा सीट है यह ट्रेन खुल चुकी है बारीस का भी मौसम है देख रहे हैं आप लो तो चलिए समनर जारी रक्षे हैं आप लोंके साथ अब जाने में लाउट अब यह जाने में ना ना काई कुछ ना काने कुछ ना परिया पर देखिए वारे हैं अब यह ट्रेम का सब्टी आइफ टेक्यों अब लोड की स्टेसन से हमारी टेम खुल चुकी है तो बने वेगी है हमारे साथ सफर्ण में आप लोग का बातरूत भी काफी साफ है आप लोग जेख सकते हैं आप इस तो आप इस तरीके सेच को रखा गया है और यह लेखी में ड्रेडशी प्रोगेर में चुता है कंबल है कंबल है अबने वेगी हमारे साथ जो टो परिए यह चुझाए अबने गया है अबने अबने दो किया इस तुर्षिंट शुचाए अबने दो किया ठेल के लेखने अबने पर दो आपको अबने में आपको किया है प्लेटफॉर्म पे देखिए कैसे लोग रहते हैं यह रामपुर्मानिहारन एस्टेशन का द्रिश्टे है लोग रात भी राते बिता रहे हैं ठीकाना नहीं होगी हुई श highness कर देखिए राते बा रहे राते राते बामपुर्मानिहां हां एक यह रहे हैं राते आवञाते बुड़्मानिहां महें होगी पहर दो की तरिब दो समय मुटें और किया मुटें पूंग मुटेंगा jin आई जलद में प्रेशिक भी है यूप की दो आगे बाद से नहागी है वहीं देव में हमारी इश्टेसन आने वाली है गांदी नगर जो जैपू से एक इश्टेसन पहले है वह आ गया हो गांदी नगर हो जैपू से एक इश्टेसन पहले है कि अधिनली मैं ट्रेन से नीचे आगया हूं गानी नगार एस्टेशन पर जो आप लोग देख सकते हैं और मैं बाहर जाकर के आत्रा आपके वह को दिखाता हूं कहां से कैसे क्या होता है कि लांगो और सामान ले जाने के लिए बनाये गया है या गृदो के लिए और बाहर निकलने का बहत्रेंस ने भी बनाया गया है जो इर्दम प्लेन है इस पर टिकट वालों का पर च्छाले देख सकते हैं यहां सब्सक्राइब करके निकलूंगा मैं और यह डबल डेकर ट्रेन है नीचे भी उपर भी दो मंजिले की तरह और फाइनली मैं गांधी नगर एस्टेशन से एक जीट हो चुका हूं पिछे आप लोगों को गांधी नगर का शाइन बोर्ट दिखाई दे रहा होगा तो अमारी यात्रा हरीद्वार से गांधी नगर जैपूर का समाप्त होता है अब अब सब्सक्राइब करें और अगर आप सबसे हाँ जोड़का निवेदन है कि आप वीडियो देखने लाइक करने के साथ सब्सक्राइब भी करें और अगर आप सूपर थैंक्स भी करेंगे करते हैं तो सोने के सब्सक्राइब